Welcome to my channel. शुरू करते हैं आज का वीडियो। आज के वीडियो में हम पढ़ेंगे एक चैप्टर जिसका नाम है A Tryst With Destiny और ये लिखा गया है जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। इनका जन्म हुआ था 14 नवंबर 1889 प्रयागराज में और इनकी डेथ हुई थी 27 मई 1964 दिल्ली में। जवाहरलाल नेहरू को इंट्रोडक्शन की ऐसी कोई ख़ास आवश्यकता नहीं है क्योंकि ये फ्रीडम फाइटर रहे थे और हमारे इंडिया के फर्स्ट प्राइम मिनिस्टर भी रहे थे और इन्हें अपनी सिंपल पोएटिक स्टाइल के लिए जाना जाता था और इनके कुछ लिटरेरी वर्क हैं an autobiography, glimpse of world history, discovery of India. A Tryst With Destiny इस टाइटल के माध्यम से जवाहरलाल नेहरू कहना चाहते हैं बहुत साल पहले डेस्टिनी के साथ हमने एक एग्रीमेंट या मुलाकात की थी, अब उस प्लेस या प्रतिज्ञा को पूरा करने का समय आ गया है। इस चैप्टर को एक स्पीच फॉर्म में लिखा गया है जिसे 14 अगस्त 1947 को संसद भवन में जवाहरलाल नेहरू के द्वारा दिया गया था, जहां फ्यूचर की एक रूपरेखा बनाई गई थी कि अब जो आने वाला भविष्य आएगा इंडिया के, अम, आज़ाद होने के बाद, वो भविष्य की जिम्मेदारियों के लिए उसमें प्रयत्न करने को कहा गया है कि जो अभी प्रेजेंट में कंडीशन है इंडिया में, पॉवर्टी है और भी जो कमियां हैं उनको दूर किया जाए और एक अच्छी कंट्री का निर्माण किया जाए। जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कई वर्ष पहले हमने भाग्य के साथ मुलाकात करने का एक वादा किया था, बहुत टाइम पहले हमने एक प्लेज ली थी और अब उसे पूरा करने का समय आ गया है। अभी हमें पूरी तरीके से आज़ादी नहीं मिली है। जब आधी रात में पूरा वर्ल्ड जो है वो सो रहा है, लेकिन हमारा जो इंडिया है वो जाग रहा है फ्रीडम के लिए। और ऐसे बहुत कम मोमेंट होते हैं जब एक ऐसी एरा का या युग का एंड होता है, समापन होता है, जिसमें हमने गुलामी को फेस किया, बहुत बुरी कंडीशंस देखी। तो अब हम जो है इस कंडीशन में नेशन जो हमारा है वो फ्रीडम को फाइंड करता है और इस सीरियस मोमेंट पर हम प्लेज लेते हैं कि अब हम इंडिया के प्रति डेडिकेट होकर कंट्री को आगे लेकर जाएंगे, पूरी ह्यूमैनिटी के लिए हम ऐसा करेंगे। सोलेम मोमेंट मतलब मानवता के कल्याण के लिए अब हम अपने आप को समर्पित कर देंगे, डेडिकेट कर देंगे। इंडिया ने बहुत टाइम तक गुलामी की जो पीड़ा है उसको सहा है और अब जो फ्रीडम मिलने वाली है तो वो फ्रीडम पावर और रेस्पॉन्सिबिलिटी दोनों को साथ में लेके आएगी। ये रेस्पॉन्सिबिलिटी जो है वो देश की कानून व्यवस्था पर भी डिपेंड है। जवाहरलाल नेहरू उन पीड़ाओं के या उन दुखों की बात करता है जो गुलामी से पहले इंडिया के लोगों ने सही थी, लेकिन वो आगे के लिए भी बोलता है कि अभी जो संघर्ष है या फिर जो भी प्रॉब्लम्स है वो ख़त्म नहीं हुई है, आगे भी उससे बढ़कर चुनौतियाँ हमारे आगे आने वाली हैं जिनको हमें फेस करना है। हमारी जो प्रॉब्लम्स हैं या जो हमारा सफ़र है वो यहीं ख़त्म नहीं हुआ है। वो कहते हैं कि अब अतीत जो है वो तो बीत चुका है, लेकिन हमें जो है भविष्य की जो चुनौतियाँ हैं जो टारगेट्स हैं जिनको हमें फेस करना है, जैसे गरीबी है, बीमारियां हैं और अनइक्वलिटी है, इन सभी को हमें फेस करना है और अपने एक अच्छे फ्यूचर को हमें बनाना है। अब जो हमारा फ्यूचर आएगा उसे और अच्छा करने के लिए लगातार हम मेहनत करेंगे और रेस्ट नहीं करेंगे। जो हमने प्लेज ली है, प्रतिज्ञा की है, उसको फुलफ़िल करेंगे, उसके लिए मेहनत करेंगे और मिलियंस ऑफ पीपल को हम सर्व करेंगे। हम उन इंडियंस के लिए मानवता की सेवा करेंगे जो पॉवर्टी और इनइक्वलिटी को फेस कर रहे हैं, लाइफ के अंदर अब तक गरीबी और इनइक्वलिटी को फेस कर रहे हैं, उनको हम सर्व करेंगे। जितने भी हमारे जो ग्रेटेस्ट मैन थे हमारी जनरेशन के, उन सभी लोगों का एक ही सपना था कि जितने भी जो लोग हैं इस वर्ल्ड के अंदर हैं गरीब तबके के, उन लोगों के दर्द को, दुख को, आंसू को दूर करना। ये उनका एम्बिशियस एम है जिसे वो पूरा करना चाहते थे, जो उन्होंने अपने इंडिया के लिए देखा था। जवाहरलाल नेहरू कहते हैं कि हम लोगों को तब तक वर्क करना पड़ेगा जब तक हर व्यक्ति अपनी जो बेसिक नीड्स है उनको अचीव नहीं कर लेता। जवाहरलाल नेहरू ने कहा है we have to build the noble nation, मतलब हमें भव्य भारत का निर्माण करना है। जवाहरलाल नेहरू चाहते थे कि स्वतंत्र भारत की जो पिक्चर है वो एक ऐसी पिक्चर होनी चाहिए जहां हर पर्सन हैप्पीनेस और पीस के साथ रह सकें। इंडिया के डेवलपमेंट में जो भी प्रॉब्लम्स आए उनको भी हमें दूर करने का प्रयास करना होगा। इन सभी चीज़ों के लिए जवाहरलाल नेहरू अपने विचार रखते हैं कि हम लोगों को आपस में अपने छोटे मोटे विवादों को भुलाना चाहिए और एक दूसरे के प्रति जेलिसी की फीलिंग नहीं रखनी चाहिए। भव्य भारत एक नोबल मेंशन का फॉर्मेशन करने के लिए हम लोगों को बहुत मेहनत करनी होगी। भारत जो अब आज़ाद होने वाला है उसने इतना कड़ा परिश्रम किया है, संघर्ष किया है कि उसने संघर्ष में अपने अच्छे और बुरे दोनों प्रकार के दिन देखे हैं। अब जो है उनके लिए मानवता की सेवा करने का वक्त आ गया है। अब जो गुलामी है वो हट जाएगी और जो स्वतंत्रता है वो भावी विजय और उपलब्धियों के लिए उन सभी के लिए एक अवसर को लेकर आई है। और जवाहरलाल नेहरू कहते हैं जब तक वो इन सभी कार्यों को पूरा नहीं कर लेते, अपने टारगेट्स को, अपने प्लेस को पूरा नहीं कर लेते, उनका जो काम है अधूरा है, क्योंकि स्वतंत्रता तो हमको मिल चुकी है लेकिन हमें आगे एक अच्छे इंडिया का फॉर्मेशन करना है। इसी के साथ वो अपनी स्पीच को ख़त्म करते हैं। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching my video.